Welcome to maths 99। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग करेंगे class 9 CBSE board chapter 2 के 2.4 question नंबर 2 को। तो कल हमने बता रखा था क्वेश्चन नंबर 1 को, अगर अभी तक आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हो या डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ पर भी आप जाकर देख सकते हो। तो चलिए हम लोग इसको बनाते हैं। सवाल number 2, evaluate the following products without multiplying directly. हमें बिना डायरेक्ट मतलब बिना मल्टीप्लाई किए हुए इसका वैल्यू बताना है, मतलब डायरेक्ट हम लोग मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। कुछ क्वांटिटीज़ है, कुछ आइडेंटिटीज़ है, उसी का यूज करके हमें इसे मल्टीपल करना है और इसका प्रोडक्ट पता करना है। तो कल हमने फर्स्ट सवाल पर एक फार्मूला बता रखा था, उसको पहले हम लोग समझेंगे। हमने ये वाला फार्मूला यूज़ किया था, x plus a into x plus b equal to क्या होता है, x square plus a plus b into x plus a b. इसी फार्मूला का यूज़ हम लोग इस पर करेंगे। तो सबसे पहले हमें इसको इस फॉर्म में चेंज करना होगा। अगर आप लोग इसको दूसरी निगाह से देखेंगे तो 103 को हम लोग 100 प्लस 3 लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और 107 को हम लोग 100 प्लस 7 लिख सकते हैं। अब यहाँ पे इसको अगर ठीक से देखा जाए तो इसमें और इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर एक्स एक्स सेम है, यहाँ पर 100 100 सेम है, यहाँ पर ए और यहाँ पे बी, तो यहाँ पे ए का वैल्यू 3 हो गया और यहाँ पे बी का वैल्यू 7 हो गया। अब क्या करेंगे, इसको इसी फार्मूला पे रख के चुपचाप से सॉल्व कर देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। जहाँ पर x है वहाँ पर हम लोग 100 रखेंगे, यहाँ पे x का स्क्वायर तो यहाँ पे 100 का स्क्वायर प्लस है तो प्लस देंगे, a plus B मतलब 3 प्लस 7 इंटू एक्स मतलब 100 plus a into b 3 into 7। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसा जैसा वैल्यू है वैसा वैसा हमने रख दिया। अब क्या करेंगे, 100 का स्क्वायर 1 लिख दो, डबल जीरो है यहाँ पे स्क्वायर है तो चुपचाप से 4 0, कुछ सोचना ही नहीं है इसमें। 3 प्लस 7 10 और 100 ठीक, प्लस 3 7 जा 21। अब यहाँ पे हम लोग पहले इसको हम लोग इंटू कर देंगे, 10 इंटू 100 1000 प्लस 21। अब इसको प्लस कर देंगे, 1 plus 0 plus 0 1, 2 plus 0 plus 0 2, 1 0 plus 0, ये हमारा आंसर हो गया। इसी तरह सेकेंड नंबर को देखते हैं। तो हमारा सेकेंड नंबर में वही फार्मूला यूज़ होगा। यहाँ पर हम एक बार फिर फार्मूला लिख देते हैं, X plus a into x plus b equal to होता है x square plus a plus b into x plus a b. इसी का यूज हम लोग यहाँ पे करेंगे। 95 को अगर हम ध्यान से देखें और 96 को ध्यान से देखें तो हम लोग इसको 100 माइनस 5 लिख सकते हैं। ठीक, 100 माइनस 5 करेंगे तो 95 ही होगा और इसको ठीक उसी तरह 100 माइनस 4 लिख सकते हैं। यहाँ पर a का वैल्यू माइनस फाइव हो गया और b का वैल्यू माइनस फोर हो गया और x का वैल्यू 100 हो गया। अब जो का तो यहाँ पे हम लोग वैल्यू रख देंगे और सॉल्व कर देंगे। एक्स स्क्वायर का मतलब 100 का स्क्वायर प्लस ए, ए का वैल्यू माइनस फाइव और प्लस बी का वैल्यू माइनस फोर, तो यहाँ माइनस फोर हो जाएगा, इंटू एक्स मतलब 100 प्लस ए इंटू बी मतलब minus five into minus four. Hundred का स्क्वायर होता है ten thousand plus minus minus plus होता है, ये ज्वाइन हो जाएगा, हो जाएगा माइनस नाइन इंटू हंड्रेड। यहाँ पे minus minus plus five four जा ट्वेंटी, हंड्रेड टेन थाउजेंड। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसके आगे में प्लस है, इसके आगे माइनस है, प्लस माइनस माइनस और इंटू करने पे आएगा नाइन हंड्रेड प्लस ट्वेंटी। अब क्या करेंगे, एक सेम साइन वाले को, इसके आगे हम कुछ नहीं क्या प्लस है, सेम साइन वाले को हम लोग पहले प्लस करते हैं, मतलब पहले ये प्लस होगा फिर ये प्लस होगा, तो क्या हो जाएगा प्लस करने पे ten thousand twenty minus nine hundred, ठीक, zero minus zero, two minus zero two, ten minus nine one, यहाँ पे नाइन बचा। दोस्तों इसका आंसर यही है नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी। ठीक, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, यहाँ पर भी उसी फॉर्मूला का यूज़ होगा, x plus a x plus b into equal to x square plus a plus b into x plus a b. यहाँ पर हम वन हंड्रेड फोर को वन हंड्रेड प्लस फोर लिख सकते हैं, उसी तरह नाइन्टी सिक्स को वन हंड्रेड माइनस फोर लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यहाँ पर इस फॉर्मूला का यूज़ नहीं होके हम लोग इसका यूज करेंगे, a plus b a minus b, इसका मतलब होता है a square minus b square.
अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो वो जाकर देख लीजिए, तभी ये पूरी तरीके से आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर a प्लस बी और a माइनस बी, यहाँ पर अगर हम हंड्रेड को a मान लिया और b को फोर मान लिया तो ये तो उसी तरह है। यहाँ पे क्या करना है, a square minus b square, मतलब हंड्रेड का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। हंड्रेड का स्क्वायर तो टेन थाउजेंड हो गया और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है। अब इसको माइनस कर देंगे, यहाँ पे जीरो माइनस सिक्स करेंगे तो यहाँ पे टेन हो जाएगा, टेन माइनस सिक्स करेंगे तो फोर, नाइन माइनस वन करेंगे तो एट, यहाँ पे नाइन बचा, यहाँ पर भी नाइन बचा, यही हो गया आपका आंसर। दोस्तों वीडियो यहीं तक था, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो और इस वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा नीचे कमेंट करो। Thank you.